नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे जन नायक Karpoori Thakur की, जिन्हें मरणोपरांत भारत रत्न सम्मान दिया जा रहा है। यह घोषणा उनकी सौवीं जयंती पर किया गया। Karpoori Thakur का जन्म 24 जनवरी 1924 को बिहार के समस्तीपुर में हुआ। Karpoori Thakur जी 1970 के दशक में दो बार बिहार राज्य के मुख्यमंत्री रहे, दिसंबर 1970 से जून 1971 तक और दिसंबर 1977 से अप्रैल 1979 तक। मुख्यमंत्री के रूप में अपने छोटे से कार्यकाल में Karpoori Thakur ने शराब पर पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया, लेकिन दलितों और पिछड़ों ने इसका विरोध किया, जिनका रोजगार ताड़ी का व्यापार था। इसके बाद उन्हें शराब पर लगा प्रतिबंध हटाना हटाना पड़ा। Karpoori Thakur ने अपना जीवन बिहार में सामाजिक रूप से पिछड़े समुदायों के लिए समर्पित कर दिया। उनके कार्यकाल को मुंगेरी लाल आयोग की सिफारिशों को लागू करने के लिए सबसे ज़्यादा याद किया जाता है, जिसके तहत 1990 के दशक के मंडल आयोग द्वारा राष्ट्रीय राजनीति रूपरेखा बदलने से बहुत पहले राज्य में पिछड़े वर्गों के लिए कोटा लागू किया गया। उनका सबसे महत्वपूर्ण आरक्षण के क्षेत्र में था एक ऐसा मॉडल जिसका आज भी राज्य के सभी नौकरियों के लिए पालन किया जाता है।